हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome to Manraj classes. आज की तारीख है 19 मई 2022 और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं आज के current affairs. तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। ठीक है, आज का हमारा पहला आर्टिकल चीफ इलेक्शन कमीशन के बारे में। तो देखिए, चीफ इलेक्शन कमीशन कौन अपॉइंट किए गए हैं प्रेसिडेंट के द्वारा? राजीव कुमार, जो कि ये आप देख रहे हो, राजीव कुमार जी चीफ इलेक्शन हमारे पच्चीसवें चीफ इलेक्शन कमीशन घोषित किए गए। इन्होंने किसको रिप्लेस किया? सुशील कुमार चंद्रा को। के कुमार चंद्रा, सॉरी सुशील कुमार चंद्रा, सुशील कुमार चंद्रा कौन, कौन थे?
सॉरी
चौबीसवें चौबीसवें चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, चौबीसवें सीईसी थे। अब हम थोड़ा सा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में भी जान लेते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये क्या है? ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये आपकी ऑटोनोमस के ऑटोनोमस सॉरी क्या हो रहा है, ऑटोनोमस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ठीक है, अब ये क्या करती है, ये आपका स्टेट में और आपके यूनियन में वो इलेक्शंस को देखती है, इलेक्शन कराती है स्टेट में और यूनियन में। ठीक है, और सेंटर में या एक ये सेंटर में और स्टेट में इलेक्शन की प्रोसेस को कंडक्ट कराती है। इसको कब स्टेब्लिश किया गया था? इसको आपको 25 जनवरी 1950 को स्टेब्लिश किया गया था और 25 जनवरी 1950 को हम नेशनल वोटर डे के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। इसका सेक्रेटरीट कहाँ पर है? सेक्रेटरीट आपको इसका न्यू दिल्ली में मिलेगा। ठीक है, न्यू दिल्ली में इसका सेक्रेटरीट है। ठीक है, अब ये क्या करते हैं कि एक तो आपका ये लोकसभा, राज्यसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज में आपका वो इलेक्शन कंडक्ट कराती है, और जबकि ये प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के भी इलेक्शन को कंडक्ट कराती है कंट्री में। हाँ, ये किसके इलेक्शन कंडक्ट नहीं कराती है? पंचायत के और म्यूनसिपैलिटीज के इलेक्शन को कंडक्ट नहीं कराती है। इसके इलेक्शन अलग से कंडक्ट कराया जाता है और स्टेट इलेक्शन कमीशन जो स्टेट का होता है वो अलग से होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
के सॉरी।
आगे अभी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के बारे में आप थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की थोड़ी सी बात भी जान लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन में क्या बोला गया। देखिए, आर्टिकल जो पैरा, जो हमारे पैरा फिफ्टीन है, पैरा फिफ्टीन में आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक इलेक्शन और उसके कमीशन का जो इस्टेब्लिशमेंट किया जाता है स्टेट में और आपका सेंटर में, उसके बारे में इसमें बताया गया है। तो आर्टिकल 324 की अगर बात करें, आर्टिकल 324 क्या करता है, जो इलेक्शन कमीशन होता है वो इलेक्शन को सुपरिटेंड करता है, डायरेक्शन देता है और कंट्रोल करता है इलेक्शंस की जो प्रोसेस होती है उसके बारे में इस सब में बताया गया। आर्टिकल 325 में क्या बताया गया, इसमें बताया गया कि किसी भी पर्सन को एक्सक्लूड नहीं करना है, किसके बेसिस पे, रिलीजन के, रेस के, कास्ट के, सेक्स के बेसिस पे किसी भी इलेक्टोरल रोल से एक्सक्लूड नहीं किया जा सकता। ठीक है, आर्टिकल 326 में क्या बताया गया, आर्टिकल 326 में यह बताया गया कि जो हाउस ऑफ पीपल में और ये आपके स्टेट की जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती है उनमें जो आपके इलेक्शन होते हैं वो किसके बेस पे होंगे, एडल्ट सफरेज के बेस पे होंगे। एडल्ट सफरेज क्या होता है, एडल्ट सफरेज ये होता है कि आपका कोई भी जो आपका इंडियन सिटीजन है उसको किसी भी चीज़ पे मतलब ये जो रिलीजन कास्ट सेक्स के बेस पे उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा, उसको आ, क्या नाम ये वोट करने का अधिकार होगा, ठीक है, इसके बारे में बताता है। आर्टिकल 327 के बारे में अगर हम जाने के जो ये power of parliament to make provision, ठीक है, आर्टिकल 327 क्या बताता है, इलेक्शन के जो लेजिस्लेटर में इलेक्शंस होते हैं उसमें पार्लियामेंट को पावर होती है कि उसके बारे में जो इलेक्शन होते हैं आपके स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में उनके बारे में ये वो क्या नाम कुछ प्रोविजन कर सके और नियम बना सके, ठीक है। आर्टिकल 328 की क्या अब अगर हम बात करें तो उसके बारे में क्या है कि जो स्टेट के जो लेजिस्लेटर होते हैं, लेजिस्लेचर होता है स्टेट का, उसमें प्रोविजन करेगा ये आर्टिकल 327, उसमें लेजिस्लेटर को पावर है, ठीक है, पावर ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर की प्रोविजन किसके लिए, स्टेट में के लेजिस्लेटर में इलेक्शन में प्रोविजन करने के लिए। आर्टिकल 329 ये बोलता है कि कोई भी कोर्ट इलेक्शन प्रोसेस में, इलेक्शन के मैटर में इसको बाहर नहीं करेगी, यानी कि any court, any court, any court के आपका कोई भी इस चीज़ में इंटरफियर नहीं करेगी, इंटरफियर नहीं करेगी, ठीक है, किसमें, इलेक्शन प्रोसेस में, इलेक्शन प्रोसेस में इंटरफियर नहीं करेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे अगर हम बात करें इसकी इलेक्शन जो आपका ईसीआई है, ईसीआई का क्या है, इस, इसका स्ट्रक्चर क्या है, देखो ईसीआई का स्ट्रक्चर जो आपका होता है इसमें एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, और दूसरा वो उसमें ऐसे मेंबर होते हैं जो इलेक्शन कमिश्नर जो होंगे उसमें जिन्हें प्रेसिडेंट टाइम टू टाइम उपयुक्त समझता है कि हाँ इसमें ये चीफ इलेक्शन कमीशन में ये ये मेंबर होने चाहिए।
हाँ सॉरी एक सेकेंड, कुछ गड़बड़ हो रही है।
अगर फिलहाल की बात करें, फिलहाल आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो आपके इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। इलेक्शन कमिश्नर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बात करें सीईसी और ईसी, तो ईसी सीईसी में ऐसा कोई नहीं कोई बड़ा छोटा है, सब अपने इक्वल लेवल पे है, पर फर्स्ट अमंग द इक्वल का यहाँ पे कंसेप्ट आ जाता है। जो आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे वो ईसी के फर्स्ट अमंग द इक्वल होंगे, ठीक है। आईएएस रैंक होल्डर होता है ये। अब इनके अपॉइंटमेंट और टेन्योर की अगर हम बात करें कि जो कमिश्नर होता है इन्हें प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है दोनों को, इलेक्शन कमिश्नर को भी और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी। इनका फिक्स टेन्योर होता है छः साल का, या जब तक ये रिटायरमेंट की एज ना आ जाए इनकी पैंसठ ईयर जो कि पहले हो। अगर इनका मतलब जिस टाइम इन्हें अपॉइंट किया गया, अगर अपॉइंट करके छः साल कंप्लीट हो गए रिटायरमेंट की एज से पहले ही, तो यानी कि इनका टेन्योर खत्म हो जाएगा। नहीं तो अगर ये इनका छः साल का पीरियड खत्म नहीं हुआ मगर पैंसठ साल पहले ही कंप्लीट हो गए तो वो रिटायर हो जाएंगे। इस तरह से होता है। अब इसका ये कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट का आपके जजेस की जो स्टेटस है उसी तरह से चीफ इलेक्शन कमिश्नर इनका सैलरी का पर्स का ये स्टेटस होता है। आगे बढ़ता है, अब इसके रिमूवल की बात करें, सॉरी ये क्या हो रहा है, हाँ, अगर रिमूवल की अगर हम बात करें तो इसका रिमूवल कैसे किया जा सकता है? इनका रिमूवल किसी भी टाइम किया जा सकता है कि किसके बेसिस पे, एक्सपायर, उनके टर्म को एक्सपायर होने से पहले। अब इसको ऑफिस से रिमूव किया जा सकता है रिमूवल प्रोसेस के थ्रू, जैसे कि आपके पार्लियामेंट के जो, सॉरी, जो जज होते हैं उनको रिमूव किया जाता है, उसी बेसिस पे इसे पार्लियामेंट के थ्रू रिमूव। अब इसकी लिमिटेशंस क्या है? लिमिटेशन देखो, ये जो क्वालिफिकेशन प्रिस्क्राइब किए गए लीगल, एजुकेशनल, एडमिनिस्ट्रेटिव जो होती है, ये अगर प्रिस्क्राइब नहीं है, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में प्रिस्क्राइब नहीं है, ठीक है, इन इलेक्शन कमीशन की जो मेंबर्स होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन जो कि legal qualification, education qualification, administrative qualification, ये जुडिशियल क्वालिफिकेशन कहीं भी मेंशन नहीं है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन में, कॉन्स्टिट्यूशन में नॉट मेंशन्ड, मेंशन्ड ये आपकी क्वालिफिकेशन, ठीक है। अब, अब इसकी बात करें कि कॉन्स्टिट्यूशन में इनका जो टर्म है, इनका टर्म है उसको भी प्रिस्क्राइब नहीं किया गया है। अब कॉन्स्टिट्यूशन की अगर बात करें कि डिबार नहीं कर सकता इलेक्शन कमीशन को उनके रिटायरमेंट से पहले, ठीक है। ये आगे बढ़ते हैं, ये क्या हो रहा है, क्या प्रॉब्लम है इसमें पता नहीं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब provisional functions of election commission of India की, इसके एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोविजन की बात करते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोविजन में ये कहा गया है कि to determine the territorial areas of the electoral constituencies throughout the country on the basis of the Delimitation Commission Act of the Parliament, ठीक है। तो अब इनका पावर फंक्शन के ये टेरिटोरियल एरियाज जो होते हैं, जैसे अपनी कंट्री के अंदर जो भी टेरिटोरियल एरियाज है उनका डिलिमिटेशन करना है, तो उसकी जो क्या नाम है, डिलिमिटेशन करने की इनके पास पावर होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट पर अगर हम बढ़े तो नेक्स्ट पॉइंट पे इसका क्या होता है कि पीरियडिकली ये इलेक्टोरल रोल को इन्हें रिवाइज करना होता है और जो भी एलिजिबल वोटर्स होते हैं उन्हें रजिस्टर करना होता है। अब जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, जैसे अगर हम बात करें बीजेपी हुआ, बीएसपी हुआ या आपका एसपी हुआ या और भी पॉलिटिकल पार्टीज है, उनको रिकॉग्निशन देना, ऐसी कोई भी अगर नई पॉलिटिकल, ये तो खैर नेशनल पार्टी होगी, तो अगर इनको रिकॉग्निशन देना, कोई भी नई पार्टी बनती है तो उनको एक तो सिंबल अलॉट करना, यहाँ पर देखिए सिंबल अलॉट करना, उनको रिकॉग्नाइज करना, रिको, ग्रांट रिकॉग्निशन, ठीक है। अगर इसका मोड और अगले पॉइंट पर अगर हम बढ़े तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, जो इसे एमसीसी बोल सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को इम्प्लीमेंट करने का भी इसका काम होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा। हाँ, अब आगे इनका जो एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन और क्वेसी क्वेसी जुडिशियल फंक्शंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो कमीशन के पास जो है एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन की पावर होती है किस मैटर्स में, जो पोस्ट इलेक्शन डिस्क्वालिफिकेशन होती है। अगर आपके जैसे कि इलेक्शन हो गए और उनकी जो यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या स्टेट ये स्टेट लेजिस्लेटिव की जो सिटिंग्स होती है उसमें आप पोस्ट इलेक्शन के बाद भी ये आपका क्या कर सकते हैं, डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं इलेक्शन को, यानी कि मेंबर्स को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। जैसे कि यहाँ पे देखा है commission has the advisory jurisdiction, ठीक है, in matters of the post election disqualification. अगर पोस्ट आपका इलेक्शन हो गया उसके बाद आप जीत के आ जाते हो, उसके बाद अगर आप पाया जाता है कि हाँ यहाँ पे कहीं गड़बड़ हुआ है तो उसको बाद उसे रद्द किया जा सकता है, ठीक है। ठीक, अब दूसरे केस में करते कि जो भी आपका कोई भी पर्सन अगर गिल्टी पाया जाता है कोई भी करप्ट प्रैक्टिस जैसे कि इलीगल मनी का केस हो या आपका लिकर का केस हो, जैसा आपने देखा भी होगा जब इलेक्शन कमीशन बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, जब इलेक्शन होते हैं तो वहाँ पे आपका पैसा बढ़ता है इलेक्शन को मतलब वोट को अर्न करने के लिए, तो लोगों को पैसा दिया जाता है, वो दारू दी जाती है, मतलब ड्रिंक दी जाती है। तो उस चीज़ को अगर ऐसी कोई इसी मतलब उसमें गतिविधियों में कोई भी मेंबर संलिप्त पाया जाता है तो उसको वो कैंडिडेट को बर्खास्त कर सकती है। और या ये या ये कहिए जो भी केस जैसे सुप्रीम या हाई कोर्ट के पास रेफर होता है उसकी वो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट इसको रेफर कर देगी इस केस को किसके पास, आपका कमीशन के पास, और कमीशन से क्या मांगेगी, ओपिनियन मांगेगी इसके बारे में कि इस पर्सन को डिस्क्वालीफाई करे या ना करे, ठीक है। और कमीशन, अब देखो यहाँ पे commission has the power to disqualify a candidate who has failed to lodge any account of the election expenses. अब यहाँ पे क्या है कि अगर आपका कोई भी कैंडिडेट इलेक्शन एक्सपेंसेस को बताने में, उनको दिखाने में नाकामयाब, वो काम, कामयाब नहीं होता है, नाकामयाब होता है, तो उस कैंडिडेट को election commission of India disqualify कर सकता है। अगर हम यहाँ पे इस फिगर की बात करें तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में क्या बताया, ये डिवीजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंसी, इसका ये काम होता है, preparing up to date list of the all the valid voters, ठीक है, notify dates and the schedules of the election, इसके ये काम होता है कि डेट को नोटिफाई करना और इलेक्शंस का जो शेड्यूल होता है उसको नोटिफाई करना, उसको बताना। Preparing up to date list of the all valid, valid voters, जितने भी आपके वैलिड वोटर्स है, बोगस वोटर्स को निकालना और वैलिड वोटर्स की लिस्ट को पब्लिश करना, इसका एक काम होता है। और ये इलेक्शन के रिजल्ट को डिक्लेयर करता है, कौन करता है, इलेक्शन कमीशन ही करता है। और ये क्या करता है, फिक्स करता है इलेक्शन कमीशन के एक्सपेंसेस को, लिमिट, उस पर लिमिट लगाता है और कोड ऑफ कंडक्ट को इम्प्लीमेंट करता है। और ये स्क्रूटनी करता है नॉमिनेशन पेपर्स की। जब देखिए जब कोई इलेक्शन, अ, कम, अ, होता है तो उससे पहले जो भी कैंडिडेट इलेक्शन को, अ, वो करेगा, यानी कि इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगा, तो उसे नॉमिनेशन पेपर फिल करना होता है। वो नॉमिनेशन पेपर जब फिल हो जाता है तो उसकी फिर स्क्रूटनी होती है, उसमें देखा जाता है कि जो भी नॉमिनी है वो यानी कि जिसने अपना नाम नॉमिनेट किया है वो उसकी संपत्ति देखी जाती है, एज देखी जाती है, क्वालिफिकेशन देखी जाती है, हर तरह से जब वो फिट पाया जाता है तब उसे वो चीज़ मतलब उसे अप फिट समझा जाता है कि हाँ ये अब इलेक्शन फाइट कर सकता है, लड़ सकता है। और ये क्या करता है, डिस्प्यूट को सेटल डाउन करता है, जो कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अगर इसके पास इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास कोई भी डिस्प्यूट भेजता है रिगार्डिंग इलेक्शन तो उसको ये सेटल डाउन करने का काम भी करते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे आपका थॉमस कप के बारे में देखिए, बहुत बड़ी न्यूज़ है थॉमस कप की। आपने सुना भी होगा कि हमारी इंडियन जो टीम थी उसने आपका थॉमस कप को जीत लिया। थॉमस कप को ऐसा कहा जाता है कि आपका ये वर्ल्ड कप है, ठीक है, ये एक तरह का वर्ल्ड कप है आपका, जो ये इन्होंने मैच जीता है, ठीक है। अब इसमें बैडमिंटन में जो ये बैडमिंटन के प्लेयर थे, अपने इंडियन बैडमिंटन टीम थी, उन्होंने जीत लिया है। वो ये इनके बैडमिंटन में आपका ये एक तरह से वर्ल्ड कप की तरह है कि आपका वर्ल्ड कप जैसे कि क्रिकेट में, क्रिकेट में आपका वर्ल्ड कप होता है, इसी तरह से इसमें बैडमिंटन में भी ये थॉमस कप आपका क्या है, वर्ल्ड कप है, ठीक है। तो ये इंडिया ने पहली बार ऐसा हुआ है हिस्ट्री में, फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि इंडिया ने पहली बार इसको जीता है। किसको, यानी कि हराया है, किसको हराया है, इंडोनेशिया को हराया है। और ठीक है, कहाँ पे हुआ था, बैंकॉक में हुआ था, जो कि थाईलैंड में। तो यहाँ पे हम चलते हैं, तो इसमें क्या बोला गया कि इंडिया ने या इंडियन की जो मेंस टीम थी, यानी कि आदमी की जो टीम थी, उन्होंने थॉमस कप के टाइटल को जीत लिया। ये पहली बार ऐसा हुआ है। इन्होंने डिफीट किया है किसी चौदह बार जो चैंपियन रहे इंडोनेशिया को डिफीट करके थॉमस कप को अपने नाम किया। ये बैंकॉक में हेल्ड किया गया था। थॉमस कप के बारे में जान लेते हैं। जो ये ट्रॉफी है ये एक तरह से वर्ल्ड की सुप्रीमेसी बताती है कि आप बैडमिंटन में आपकी सुप्रीमेसी, जो स्पोर्ट है बैडमिंटन का, उसमें पूरे वर्ल्ड में आपकी सुप्रीम हो, आप ही सबसे ऊपर हो। इस, इस खेल में, इस स्पोर्ट्स में 16 नेशंस ने पार्टिसिपेट किया था। 16 टीम, 16 नेशन थे, 16 नेशन 16 टीम थी, तो उन्होंने पार्टिसिपेट किया। इसके बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं। इसको देखिए कब शुरू किया गया था, उन्नीस सौ उनतालीस में शुरू किया गया था, 1939 में से शुरू किया गया था। किसने शुरू किया था, इन्हें सर जॉर्ज थॉमस ने शुरू किया था। सर जॉर्ज थॉमस जो कि उस वक्त के वो थे, इसके चेयरमैन थे। तो अब इसको किसके द्वारा मैनेज किया जाता है, इसके द्वारा मैनेज किया जाता है इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन के द्वारा, यानी आईबीएफ के द्वारा इसको मैनेज किया जाता है। पहला टूर्नामेंट कब हेल्ड हुआ था, 1948 से उन्नीस सौ उनचास में हेल्ड हुआ था। और किसके द्वारा जीता गया था, मलेशिया के द्वारा जीता गया, मलय के द्वारा, ठीक है। ये अभी इसमें क्या है कि थॉमस कप और उबेर कप जो बायनियल होता है, इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप एक लड़ी जाती है किसके बीच, मैन और वुमेन्स के बीच में, टीम के बीच में। अब इंडिया की जीत के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। ये सत्तर साल बाद, यानी कि सेवन डिकेड, यानी कि सत्तर ईयर्स बाद आपकी ये हिस्ट्री क्रिएट की गई है, ठीक है। ये जो जीता है किसी इसमें, इससे पहले जो फाइव नेशंस थे, कौन कौन से, एक तो चाइना, मलेशिया, इंडोनेशिया, जापान और डेनमार्क, इन्होंने ही ये जीता है, ठीक है। मलेशिया ने तो फोर्टीन टाइम जीता है, ठीक है, अभी हमने डिस्कस किया। तो चाइना, मल, इंडोनेशिया, जापान और ये सब है। अभी छठे नंबर पे आपका इंडिया बन गया है कि छठे नंबर पर आपकी जो कंट्री है वो इंडिया बन चुकी है। इंडिया ने अब इसको जीत लिया है, इसको ब्रेक कर दिया, इस इलीट क्लब में एंट्री कर लिया, ब्रेक इनटू घुस गया, यानी कि ठीक है। अगला प्ले, अगला आर्टिकल है हमारा प्लेसेस ऑफ वर्शिप के बारे में। प्लेसेस ऑफ वर्शिप की अगर हम बात करें तो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो है, ठीक है, इसका आप देख रहे होगे कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो ये है, ठीक है। अब इसके बारे में क्या है कि अब देखो सुप्रीम कोर्ट इसके एक ऑर्डर जो सिविल कोर्ट ने, देखो क्या हुआ था यहाँ पे, एक सिविल कोर्ट है वाराणसी में, उसने एक ऑर्डर दिया था, ठीक है, ऑर्डर दिया था, उस ऑर्डर के खिलाफ, उस ऑर्डर के खिलाफ एक प्ली डाली गई थी, तो सुप्रीम कोर्ट और उसको चैलेंज किया गया था, तो सुप्रीम कोर्ट उस चैलेंज को ही हियर कर रहा है, उस चैलेंज जो किया गया था उस प्ली को, उसकी चैलेंज को ही सुप्रीम कोर्ट क्या कर रहा है, उसकी सुनवाई कर रहा है, ठीक है। उसकी क्या प्ली डाली गई थी कि वीडियोग्राफी जो करते हैं, अब वीडियोग्राफी सर्वे करना होता है किसमें, <clears throat> सॉरी, कि जो आपका ज्ञानवापी मॉस्क्यू कॉम्प्लेक्स है कहाँ पे, काशी विश्वनाथ टेम्पल। देखिए काशी विश्वनाथ टेम्पल जो कि आपका वाराणसी में है, ठीक है, काशी विश्वनाथ टेम्पल आपका जो वाराणसी में है। अब प्लस आपका ज्ञानवापी, ज्ञानवापी जो आपकी मस्जिद है, मॉस्क्यू है, ये दोनों पास पास में, यानी कि एक ही कॉम्प्लेक्स में है, एक कॉम्प्लेक्स। इसका अब ये बताया जाता है जो आपका ज्ञानवापी मस्जिद है, इसमें सर्वे किया गया, वीडियोग्राफी की गई और वहाँ पे एक शिवलिंग मिला है, ठीक है। अब ये चीज़ें, ये अंदेशा लगाया जा रहा है, ये पहले क्या था, ये आपका एक मंदिर था जिसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया है पहले पिछली हिस्ट्री में, मतलब हिस्ट्री में डिस्ट्रॉय करके वहाँ पे मॉस्क्यू बनवा दी गई है। अब इसी पे ही बखेड़ा खड़ा हुआ है। खैर हमें उस बखेड़े में नहीं बढ़ना है, तो हमें इस चीज़ को पढ़ना है। तो अभी इस चीज़ में क्या है कि यहाँ पे देखिए, Supreme Court will hear a challenge to the order of civil court in Varanasi. अब जो वाराणसी की सिविल कोर्ट थी उसने क्या ऑर्डर दिया था कि ये डायरेक्ट किया था कि वीडियोग्राफी सर्वे ऑफ माँ श्री श्रृंगार गौरी स्थल इन काशी विश्वनाथ टेम्पल और ज्ञानवापी मॉस्क में जो कॉम्प्लेक्स है उसमें आपका माँ गौरी श्रृंगार स्थल का आपका वीडियोग्राफी होनी चाहिए। अब इसको चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट उसको ही, उसकी ही सुनवाई कर रही है। अब इसकी मेन कंटेंशन क्या है, मेन कंटेंशन देखो ये है कि जो उस वाराणसी की जो कोर्ट थी उसने जो ऑर्डर दिया था वो ऑर्डर अपहेल्ड किया गया था इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी, ये कहा गया था क्लियरली इंटरडिक्ट करता है ये प्लेस ऑफ वर्शिप को, जो आपका क्या है उन्नीस सौ इक्यानवे में आया था एक कि जो the places of worship special provision act उन्नीस सौ इक्यानवे। अब यहाँ पे मेन जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, इसमें बोला कि order of Varanasi court which upheld the Allahabad high court.
अब वो वाराणसी की जो कोर्ट थी और इलाहाबाद हाई कोर्ट जो थी, ठीक है, इन दोनों ने वाराणसी की जो सिविल कोर्ट थी और इन दोनों जो इलाहाबाद हाई कोर्ट थी, इन दोनों ने सेम ऑर्डर दिया कि भाई वीडियोग्राफी होनी चाहिए, होना चाहिए। अब जो ये आ, क्या नाम ये जो ऑर्डर दिया गया है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, इंटरडिक्ट कर रहा है, कौन से एक्ट को कर रहा है? The places of worship act 1981। अब यहाँ पर केस यही आता है कि इसलिए ये एक्ट न्यूज में आया है, the places of worship act 1981 इसलिए न्यूज में आया क्योंकि जो वाराणसी हाई कोर्ट ने और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया था उसको ये इंटरडिक्शन कर रहा है। अब वो ये places of worship act nineteen nineteen ninety one क्या है, इसको हम पढ़ लेते हैं। इसमें ये बोला गया है, ये डिस्क्राइब करता है कि an act to prohibit conversion of any place of worship. ये जो है, जो ये एक्ट है, ये किसी भी कोई भी प्लेस ऑफ वर्शिप वर्शिप है जहाँ पे हम पूजा करते हैं या कोई मंदिर है, कोई जगह है, उसका कन्वर्जन नहीं कर सकते आप किसी भी चीज़ में, ठीक है, उसका कन्वर्जन बिल्कुल नहीं किया जा सकता। ये एक्ट ये बोलता है कि आप अगर मान के चलो जैसे मॉस्क्यू है, ठीक है, मॉस्क्यू एक इबादत खाना है, मान लो वहाँ पे जो हमारी मुस्लिम कम्युनिटी है, मुस्लिम कम्युनिटी है वो क्या करती है, वहाँ पे नमाज पढ़ती है, उनका वर्शिप का प्लेस है, वो सेक्रेड प्लेस है। अगर कोई चाहे, कोई ऐसा चाहे कि उसको कन्वर्ट कर दिया जाए, आपका मंदिर बना दिया जाए वहाँ पे, या इसका वाइस वर्सा कह लो कि मंदिर से आपकी कोई मॉस्क्यू बनाना चाहे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं किया जा सकता। कब से? जब से हमारा देश आज़ाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से, ठीक है। तो ये एक्ट ये बोलता है। और, और भी चीज़ ये बोलता है कि maintenance of the religious character of any place of worship. ये एक्ट आपका उनका मेंटेनेंस भी करेगा कि प्रोवाइड करेगा क्या मेंटेनेंस के लिए जो उसका रिलीजियस कैरेक्टर जो है। अब जो आपका रिलीजियस कैरेक्टर जैसे मॉस्क्यू है तो मॉस्क्यू ही रहनी चाहिए, उसका रिलीजियस कैरेक्टर ना बदला, इस तरह से ये कहता है एक्ट। उसका कि उसे क्या वो बदल के कि आप ऐसे नहीं कि क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल बना दिया वहाँ पे मॉस्क्यू का, या आपका या कोई कोई और यूनिवर्सिटी बना दी गई, या मंदिर बना दिया गया, या मंदिर को तोड़ के मस्जिद बना दिया गया, जैसे कि बाबरी मस्जिद का केस था। तो मतलब कहने का यही है कि उसका कैरेक्टर जो एक रिलीजियस कैरेक्टर है, उसका रिलीजियस कैरेक्टर है वो चेंज नहीं होना चाहिए, यानी कि उसमें नो चेंज, ठीक है। तो ये है वो एक्ट यही बोलता है। अब इसमें डिस्प्यूट क्या आ गया, तो जो ये डिस्प्यूट आया है ये एक डिस्प्यूटेड साइट अयोध्या में है। अब एग्जेम्पशन जो दिए गए हैं उससे एग्जेम्प्ट करा गया है इस एक्ट से। अब एक्ट तो ये कहता है कि भाई किसी का एक्ट वो नहीं बदलना चाहिए, कि भाई उसका कैरेक्टर रिलीजियस जो कैरेक्टर है वो नहीं चेंज कर सकता, मगर एग्जेम्पशन दिया गया कि अयोध्या में जो एक डिस्प्यूटेड साइट है उसको एग्जेम्पशन दिया गया कि उसका आप कैरेक्टर चेंज किया जा सकता है, इसमें एक ये बोला गया एग्जेम्पशन। दूसरा एग्जेम्पशन ये बोला गया कि कोई भी प्लेस ऑफ वर्शिप जो कि एंशिएंट है, ठीक है, बहुत पुराना और हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है, या साइट जो कवर की गई है किसमें, ancient monument, monuments and archaeological site and remains act 1958 में जो इसमें कवर की गई है उनको चेंज किया जा सकता है। अगर कोई साइट ऐसी है जिसे हमें लगता है कि भाई ये ancient monument and archaeological site and remains act 1958 के अंदर आती है और हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट बहुत पुरानी है, उसको कवर उसके अंदर करके रखा है, तो उसको चेंज किया जा सकता है, मतलब इनको एग्जेम्पशन दी गई है। ऐसा नहीं कि हम आगे खड़े हो जाए भाई देखो ये जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 है उसमें तो ये कहा गया किसी का हम कन्वर्जन नहीं कर सकते, उसका मतलब रिलीजियस जो कैरेक्टर उसको कन्वर्ट नहीं किया जा सकता, तो वो ऐसा नहीं है, तो उनको एग्जेम्पशन दी गई है। ठीक है, अब पेनल्टी की बात करें, अगर ऐसा कोई करता है, अगर इस एक्ट का, इस एक्ट का कोई वायलेशन करता है तो उसको पनिशमेंट देगी किसका, मैक्सिमम ती, तीन साल का, ये क्या हो जाता है बाप, उसको तीन साल का पनिशमेंट इसमें मिलेगा, अलोंग विद फाइन, उसमें फाइन भी लगाया जाएगा इसको कॉन्ट्रावेन करने का, जो ये प्रोविजन है इस एक्ट को <clears throat> एक्ट का उल्लंघन करने का। अब इसका क्रिटिसिज्म क्या हो रहा है, क्रिटिसिज्म ये हो रहा है कि इसको चैलेंज किया गया, किस ग्राउंड पे चैलेंज किया गया है इसको, कि जो ये जुडिशियल रिव्यू बार करता है। अब कहने का मतलब क्योंकि आपका इसका जुडिशियल रिव्यू क्या है, यानी कोर्ट इस केस को सुन नहीं सकती है कि अब ये जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है इस, इसके अंदर जो भी चीज़ आती है उसको कोर्ट सुन नहीं सकती, यानी कि जुडिशियल रिव्यू में नहीं आता, जुडिशियल रिव्यू को बार किया गया है, मतलब उसको प्रोहिबिट किया गया है क्योंकि कोर्ट अपना सुन नहीं सकती। तो इसलिए ही ये कहा गया है कि ये तो बेसिक जो हमारा स्ट्रक्चर है, फीचर है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसको ही डिफीट कर रहा है। ये arbitrary, irrational, irrespective cut off date इन्होंने लगा के रखी हुई है। और ये क्या करता है, हमसे छीनता है right of religion of Hindu, Jain, Buddhist और सिख के इस रिलीजन को, राइट टू रिलीजन को छीनता है, एब्रिज करता है। ठीक है, आगे बढ़ते, हम्म, क्या हो रहा है भाई, आगे बढ़ते इसके प्रोविजन के बारे में जानते हैं। जो इसके प्रोविजन है, देखिए इसका जो एक्ट का प्रोविजन सेक्शन तीन जो है, उस सेक्शन तीन क्या बोलता है कि act bar conversion of a place of worship of any religious domination into a place of worship, यानी कि किसी भी प्लेस ऑफ वर्शिप का रिलीजियस डोमिनेशन में कन्वर्जन को ये बार करता है। और इसका सेक्शन चार का पैरा वन क्या डिक्लेयर करता है, कोई भी रिलीजियस कैरेक्टर जो भी किसी वर्शिप प्लेस ऑफ वर्शिप है उसका रिलीजियस कैरेक्टर, कैरेक्टर जो है वो कंटिन्यू होना चाहिए, जो कि वो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से था वही कैरेक्टर उसका सेम मेंटेन रहना चाहिए। ऐसी सेक्शन फोर पैरा टू, इसमें भी यही कहा गया है कि ये, ये क्या नाम ये कोई भी जो लीगल प्रोसीडिंग्स है, ये कन्वर्जन से लेके जो भी रिलीजियस कैरेक्टर में अगर कन्वर्जन किया जाता है किसी भी प्लेस ऑफ वर्शिप को जो कि एग्जिस्ट कर रहा है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से, ये उससे पहले से, वो shall abate and no fresh suit or legal proceeding shall be instituted. तो यानी कि जैसे हमने पीछे डिस्कस किया था कि भाई जो उससे पह, उसके उससे पहले जो हो गया हो गया, पर उसके बाद नहीं होना चाहिए, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए। सेक्शन फाइव ये बताता है कि act shall not apply the Ram Janmabhoomi और बाबरी मस्जिद केस। ये एक्ट एग्जेम्पशन देता है किसको, राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद केस को, ठीक है। ठीक है, आगे आगे हमारा गति शक्ति पोर्टल के बारे में। गति शक्ति पोर्टल में क्या है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन है उसने अभी क्या लॉन्च किया है, ये एक लॉन्च किया है गति शक्ति संचार पोर्टल को लॉन्च किया है। इसका काम यही होगा कि आपका जो राइट ऑफ वे अप्रूवल है यानी कि उसको सेंट्रलाइज करने का काम करता है। ये एक तरह का पोर्टल होगा, गति शक्ति संचार पोर्टल। इस पोर्टल को क्या कहते हैं, क्या डेवलप करेगा ये, आपका जो नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन है उसके जो कोर की एरियाज है उनको एक ब्रॉडबैंड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने का काम करेगा, गवर्नेंस और सर्विसेज को बेहतर करने का काम करेगा, डिजिटल एम्पावरमेंट ऑफ सिटीजन्स यानी कि सिटीजन्स की डिजिटल एम्पावरमेंट को बूस्ट अप करने का ये काम करेगा, ठीक है। ये एक तरह से कोहिरेंस हो जाएगा इन सब के बीच में। इसका ऑब्जेक्टिव यही होगा कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को ये प्रमोट करे, उसे बढ़ाए और टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में इस चीज़ का <clears throat> बढ़ावा मिले इसको। क्या हो रहा है भाई? हम्म अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस ये कि ये है कि सिग्निफिकेंस कि टाइमली जो है इसका फाइव जी नेटवर्क का रोल आउट हो जाए, ठीक है। अब जो आपका जो timely disposal of R O W, right of right to way applications of various services and infrastructure provider, ये आपका फाइव जी नेटवर्क का इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करके जल्दी स्पीड यानी कि इस चीज़ को इंफ्रास्ट्रक्चर को स्पीड प्रोवाइड करेंगे। अब ये टेलीकॉम सर्विसेज में क्वालिटी को इम्प्रूव करेगा, जैसे कि ऑप्टिकल फाइबर जो केबल है उसका काम क्या होगा कि फाइबराइजेशन को एक्सीलरेट करेगा, ये टावर डेंसिटी को बढ़ाएगा, ठीक है, जिससे कि टावर डेंसिटी बढ़ेगी तो कनेक्टिविटी इंप्रूव होगी और क्वालिटी भी इंप्रूव होगी। फाइबराइजेशन का जो टेलीकॉम <clears throat> टावर सॉरी उनका फाइबराइजेशन को इंक्रीज करेगा। आत्मनिर्भर भारत जो इम्प्रूवमेंट मूवमेंट चलाया गया है उसको भी बूस्टअप करेगा, उसको एम्पावरमेंट करता है, ठीक है। इसका रूरल इंडिया में और अर्बन इंडिया में दोनों में ही क्या है कि एक सिग्निफिकेंट रोल है। जैसे कि देखो आपका, आप जानते हो कि रूरल जो इंडिया है उसमें क्या है कि आपका नेट कनेक्टिविटी अभी, अभी भी बहुत कम है, है ना, नेट कनेक्टिविटी अभी भी बहुत ही कम है। और जबकि अर्बन, अर्बन एरियाज में तो कनेक्टिविटी, अ, कनेक्टिविटी अच्छी खासी है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते, हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते, मगर हाँ ये कह लीजिए आपका नाइन्टी फाइव परसेंट है, मान लीजिए नाइन्टी फाइव परसेंट नेट कनेक्टिविटी। पर रूरल एरियाज में वही कनेक्टिविटी बहुत कम है, बहुत कम से मतलब आपका मान लीजिए कि अभी सिक्सटी परसेंट, ये मान के चलिए कि आपका सिक्सटी परसेंट है, तो नेट कनेक्टिविटी सिक्सटी परसेंट है, तो आपकी जो फोर्टी या थर्टी फाइव परसेंट और कनेक्टिविटी प्रोवाइड करनी है वो कैसे प्रोवाइड होगी कि आपका अगर डिजिटल इंक्लूजन हो जाए रूरल एरियाज का भी, जो, अ, आपके far flung rural areas, rural areas है, दूर दराज के जो रूरल एरियाज है उनका भी आपका, अ, क्या नाम डिजिटल इंक्लूजन होना पड़ेगा, डिजिटल इंक्लूजन होना पड़ेगा। अब जब डिजिटल इंक्लूजन होगा तो तभी ये जो चीज़ें हैं ये इम्प्रूव होगी, ठीक है। अरे क्या है भाई, हम्म ठीक है। अब पीएम गति शक्ति जो स्कीम है उसके बारे में जान लेते हैं। पीएम गति शक्ति स्कीम जो दो हज़ार इक्कीस में गवर्नमेंट ने लॉन्च की थी, ये एम्बिशियस गति शक्ति स्कीम का जो नेशनल मास्टर प्लान है हमारा मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी का, यानी कि हमें कनेक्टिविटी पे बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है, कनेक्टिविटी पे बहुत ज़्यादा जोर दिया गया कि आपका डिफरेंट डिफरेंट एरियाज को, अ, कनेक्ट करना है, दूर दराज के एरियाज को कनेक्ट करना है हर जगह से, ठीक है ना। अब कनेक्टिविटी इस तरह से प्रोवाइड करनी है कि सारे एरिया एक दूसरे से कनेक्ट रहे, इंफ्रा जो आपका इंटरनेट है या आपका कोई भी है, किसी भी तरह की कनेक्टिविटी से भी वो वंचित ना रहे। इसका एम यही है कि इंटीग्रेटेड प्लानिंग हो, उसका इम्प्लीमेंटेशन जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है उनका सही से हो अगले चार साल में, चार साल में इसका इम्प्लीमेंटेशन सही से होना चाहिए। गति शक्ति इम्प्लीमेंट स्कीम जो है ये क्या लगभग एक सौ दस लाख करोड़ नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर जो पाइपलाइन है जो दो के दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च की गई थी उसमें एक सौ दस लाख करोड़ इन्वेस्ट कर दिए। अभी ये और इसका क्या वो होगा एम, ये लॉजिस्टिक जो कॉस्ट आती है उसको कट करती है, ठीक है, और ये कार्गो हैंडलिंग कैपेसिटी को इंक्रीज करती है, ठीक है। इसी के माध्यम से हमने क्या है कि इलेवन इंडस्ट्रियल कॉरिडोर और दो आपके डिफेंस कॉरिडोर, जो कि एक आपका तमिलनाडु में और दूसरा यूपी में, वो किया जा रहा है, इसका एम ये है। और फोर जी कनेक्टिविटी को एक्सटेंड करना है कहाँ पे, विलेज में, और ठीक है, इसका ये लगभग आपका सत्रह हजार kilometre gas pipeline network plan किया गया है, ठीक है।
हम्म अब अगला हमारा आर्टिकल है देवासहायम पिल्लई के बारे में। देवसहायम पिल्लई, देखिए देवसहायम पिल्लई के बारे में थोड़ा सा हम जानते हैं कि जो देवसहायम पिल्लई अभी न्यूज में क्यों आए। देखो न्यूज में इसलिए आया, जो देवसहायम पिल्लई जी है उनको सेंट घोषित कर दिया गया है किसके द्वारा? पोप फ्रांसिस, जो कैथोलिक चर्च के आपके पोप है, वेटिकन सिटी के, यानी कि रोम, ठीक है। अब इन्हें क्या किया गया था, ये क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट किया गया था कौन सी ईयर में? 1712 में, आप 1712 सी में, यानी कि 18वीं शताब्दी में इनको कन्वर्ट किया गया था। ये कहाँ पर थे? किंगडम ऑफ ट्रावनकोर में। जो देव सहायम थे वो पहले इंडियन हैं जो कि आम आदमी, लेमैन टर्म में बोले तो ये लेमैन है, जिन्हें सेंटहुड का दर्जा मिला। किसके द्वारा? वेटिकन ने क्या बोला, वेटिकन ने क्या बोला कि एंड्योरिंग इंक्रीजिंग हार्डशिप, एंड्योरिंग मतलब परसिस्टिंग, जो कंटिन्यूइंग परसिस्टिंग मिजरीज है, persisting, persisting miseries, persisting miseries यानी कि हार्डशिप, दुख, ठीक है, उनका ये इन्हें बोला गया। अब देवसहायम पिल्लई जी के बारे में देख लेते हैं। देवसहायम पिल्लई का जो जन्म है वो 13 अप्रैल 1712 में हुआ था, ठीक है। सॉरी यहाँ पे 1712 में गलत बोल गया, मतलब इन्हें जो वो स्टे वो क्या नाम है क्रिश्चियन में कन्वर्ट किया गया एटीन सेंचुरी में, डेट अभी वो हम डिस्कस कर सकते हैं आगे। तो जो नेटलम विलेज है वहाँ पे हुआ था, जो कि कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट में है। इन्हें बैप्टाइज किया गया था 1745 में। हाँ, यहाँ पे देखिए 1745 में इन्हें बैप्टाइज किया गया था, ठीक है। 1712 में इनका जन्म हुआ और 1745 में बैप्टाइज किया, यानी कि 30 और 33 साल बाद, ठीक है। और इनके नाम दिया गया लेजारस, लेजारस इन्हें नाम दिया गया। इसका मतलब गॉड इज माई हेल्प, यानी कि भगवान ही मेरी सहायता है, भगवान सब कुछ है, ठीक है। ये थे आप इस तरह से, ये थे 18वीं शताब्दी के आपके जो देवसहायम पिल्लई जी। इस तरह से इन्होंने काफ़ी हार्डशिप से ही इन्हें मार दिया गया था, क्योंकि इन्होंने मुखर आवाज़ उठाई थी किसके खिलाफ, <clears throat> इन्होंने आवाज़ उठाई थी जो इनका आप ठीक है, पहले पढ़ते हैं इनके बारे में थोड़ा सा। तो जो ये था क्या नाम, इन्होंने his conversion did not go well with the heads of the his native religion. अब जब इनका कन्वर्जन हुआ और 1745 ईस्वी में, तो जो इनके एरिया के वो हेड थे रिलीजन के, उन्होंने इस चीज़ को सही नहीं समझा। अब इन पे झूठे आरोप लगा के कि भाई झूठा आरोप लगा दिया ट्रीजन का और आपके एस्पियोनेज का, तो इन्हें मार दिया गया था, इनको इन्हें गोली से मार दिया गया था। तो अब इन्होंने क्या किया था, क्योंकि जो आवाज़ उठाता है उसके खिलाफ तो बहुत सारे आदमी खड़े हो जाते, तो इन्होंने फाइट किया था कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट, जो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा फैली हुई थी। फिर इन्हें क्या किया गया था, प्रोसिक्यूट कर दिया गया तो मार दिया गया था। फिर 14 जनवरी सत्रह सौ बावन में देव को मार दिया गया। कहाँ पे?
अरावली मोजी फॉरेस्ट में, ठीक है। अब उन्हें ज़्यादातर मार्टियर से ही समझा जाता है। जो उनके मॉर्टल रिमेन्स थे उन्हें इंटर्ड किया गया अंदर, और what is now Saint Francis Xavier cathedral in Kottar, जहाँ पे उनके, उनको जो इनके मॉर्टल रिमेन्स है, मॉर्टल रिमेन्स जो है उनको क्या किया गया, कहाँ पे दफनाया गया, वहाँ पे सेंट फ्रांसिस जेवियर में, ठीक है, जो कैथेड्रल है कोट्टार में, ठीक है, कोट्टार पे दफनाया गया नगरकोइल में, ठीक है। और अब क्या है कि इन्हें 2012 में मार्टियरडम का खिताब दिया गया, ठीक है। देवसायम पिल्लई को सेंटहुड डिक्लेयर किया गया, क्यों? क्योंकि ये इक्वालिटी, जो इक्वालिटी के अगेंस्ट खड़े हुए, ओ सॉरी इक्वालिटी के फेवर में खड़े हुए, और जो इनइक्वालिटी फैली हुई थी उस टाइम पे उसके अगेंस्ट ये लड़े, सोसाइटी में जो बुराई या कुरीतियाँ फैली हुई थी उसके हिसाब, उसके अगेंस्ट ये लड़े, कम्यून कम्युनलिज्म के, कास्टिज्म के अगेंस्ट ये खड़े हुए थे, ठीक है, क्योंकि कम्युनलिज्म बहुत फैला हुआ था उस टाइम पे, तो ये उसके खिलाफ खड़े होकर काफ़ी बोले थे, ठीक है। फिर इनको क्या जो <clears throat> डिक्लेयर कर दिया गया था सेंट, ये इसके ग्रेट अपॉर्चुनिटी थी for church to stand against the communal poison. जो कम्युनल पॉइजन का जो आपका जातिवाद का और संप्रदाय का जहर फैला हुआ था उसके खिलाफ खड़े होने के जो ये खड़े हुए थे, एक तरह की बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी किसके लिए, जो आपका चर्च समाज था या क्रिश्चियन सोसाइटी थी, उनको ये बताने के क्या कम्युनिज्म, कम्युनलिज्म मत फैलाइए। और कम्युनलिज्म की डेफिनेशन के बारे में जा, कम्युनलिज्म क्या है, कम्युनलिज्म एक ब्लाइंड फेथ है, एलिजेंस है, निष्ठा है, किसके लिए, कि अपने ही रिलीजन के लिए। ये मानना कि अपनी कम्युनिटी बहुत अच्छी है, अपना ही कल्चर बहुत अच्छा है, अपना ही रिलीजन बहुत अच्छा है, ठीक है। अगला आर्टिकल हमारा अर्बन हीट आइलैंड के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि दिल्ली में कोहराम मचा हुआ है, गर्मी की वजह से टेम्परेचर 49 डिग्री सेंटीग्रेड को भी पार कर चुका है। ऐसा बहुत कई सालों में देखने को मिला है कि इतने ही इस शुरुआती दिनों में गर्मी के कि इतना टेम्परेचर इतना हाई पहुंच गया। तो इसमें यही बोला गया कि इंडिया के सेवरल पार्ट में कि सीवियर हीट वेव देखने को आपको मिलेगी, ठीक है। अब जो अर्बन एरियाज में और सिटीज़ में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है, क्यों? क्योंकि हायर टेम्परेचर होता है अर्बन एरियाज में as compare to rural areas में। गाँव में कम देखने को मिलता है बहुत ही, अर्बन एरियाज में ज़्यादा है, इसलिए इसको अर्बन हीट आइलैंड कहते हैं। देखो अगर हम इसको चीज़ को समझे कि आइलैंड, अगर मान लो आई ये पानी है या ये, हाँ ये मान लो एक आइलैंड है और इसके चारों तरफ आपका पानी है, ठीक है, आइलैंड है। अब हीट आइलैंड की एक जगह जहाँ पे हीट ट्रैप हो गई हो, ठीक है, अब ये आइलैंड इसको ही कहा गया कि सिटी में हीट ट्रैप हो जाती है, ठीक है, वो बाहर नहीं निकल पाती, तो इसलिए एक आइलैंड टाइप बन जाता है, एक अलग ही मतलब आइसोलेट हो जाता है वो एक तरह से, तो आइलैंड वो बन जाता है। अगली फिगर्स में हम देखेंगे भी, अगर जो स्लाइड आएगी उसमें क्या बोल रहा है कि जो टेम्परेचर ये डिस्क्रिपेंसीज देखने को आपको मिलती है, इतना डिफरेंस देखने को मिलता है कि मान लो आपका, अ, दिल्ली में, दिल्ली में आपका टेम्परेचर मान लीजिए 49 देखने को मिल रहा है और इतनी गर्मी है, और जहाँ पे आसाम की अगर हम बात करें, आसाम में आपका फ्लड आ रही है, ठीक है, फ्लड की वजह से आपका कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है, आपका रेलवे ट्रैक, रेलवे ट्रैक जो है आपका डिस्ट्रॉय हो गए है, और कहीं पे, अ, प-, मतलब कि ब-, बिल्डिंग्स में पानी घुस गया है, ठीक है। उस चीज़ को अगर आप देखें तो कितनी डिस्क्रिपेंसीज है, इस चीज़ को ही यहाँ पर बताया गया है कि किस वजह से होता है variation in the heating over highly urbanised and semi urbanised areas. के जो हाईली अर्बनाइज्ड एरियाज है, जो अर्बन एरियाज हैं, उनमें ओवर हीटिंग ज़्यादा होती है, इसलिए वहाँ पे एक तरह का हीट आइलैंड बन जाता है। और क्योंकि वहाँ पे क्या है, आपकी ग्रीनरी कम होगी तो हीट निकल नहीं पाती है, इस वजह से वहाँ ये हीट आइलैंड बन जाता है। अब हीट आइलैंड के बारे में थोड़ा सा और आगे जानते हैं कि अर्बन हीट आइलैंड जो है उसको कैसे डिफाइन किया जा सकता है। लोकल एंड टेम्परेरी फिनोमिना है जो कि सर्टेन पॉकेट्स में देखने को मिलता है शहर के, और ये जहाँ पे हायर हीट लोड होता है और उसके चारों तरफ के एरियाज में भी ये हायर हीट लोड देखने को मिलता है। और राइज ऑफ हीट क्या है बेसिकली कि किस वजह से होता है, बिल्डिंग्स और जो हाउसेस बने होते हैं सिटी में, कंक्रीट्स का जो एक पूरा आइलैंड बना होता है उसकी वजह से हीट ट्रैप हो जाती है और जो बाद में इवनिंग में नाइट में डिसिपेट नहीं हो पाती ईजिली। मतलब डिसिपेट होना, देखो अगर मान लो ये आपने घर बना दिया आपने अपना, और दिन में तो ये सूरज है, दिन में तो इसकी हीट आ रही है आपके ऊपर, है ना, तो अब ये क्या है, आपका घर गर्म हो जाएगा। अब जैसे ही आपका दिन ढल जाएगा यानी कि इवनिंग हो जाएगी, नाइट हो जाएगी, तो अब तो धूप नहीं आ रही है, तो अब कायदे से तो तरीके से तो इसको हीट को डिसिपेट होना चाहिए, निकलना चाहिए। मगर अब क्या प्रॉब्लम है कि ये हीट निकल नहीं पाती। हीट निकल के कहाँ जाएगी, तो एटमॉस्फेयर में जाएगी। पर जब आपको इसको एटमॉस्फेयर ही नहीं मिल रहा है हीट को निकलने के लिए, क्योंकि इसके आपके बगल में और बिल्डिंग बनी हुई है, ऊंची ऊंची बिल्डिंग बनी हुई है, तो आपका घर और सारा ही ऐसा एक कॉम्प्लेक्स कंक्रीट इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है कि वो हीट निकल नहीं पा रही है, क्योंकि आपकी ग्रीनरी तो ग्रीनरी तो ख़त्म ही हो गई ना। तो इसलिए ये जो हीट है ट्रैप होकर रह जाती है उस एरिया में। जब हीट ट्रैप होकर रह जाएगी एरिया में तो वो हीट नहीं निकलेगी, तो हीट आइलैंड बन जाएगा। तो इसलिए इसको बोला गया urban heat island is basically क्या है, induced due to trapped heat between establishment made up of concrete. ठीक है, इसका जो टेम्परेचर वेरिएशन देखने को मिलता है रेंज जो 3 से 5 डिग्री सेल्सियस देखने को मिलता है। अब देखिए यहाँ पर समझिए आप अर्बन हीट आइलैंड। अब अगर हम इस फिगर की बात करें, देखिए दिन में क्या होता है, सरफेस जो है एब्जॉर्ब करता है हीट को। देखिए सन से हीट आई, ये आपकी कंक्रीट की बिल्डिंग है जो कि आप फिगर में देख रहे होंगे, ये आपका ग्राउंड लेवल है जहाँ पे आपकी कंक्रीट की बिल्डिंग और शहर, ये पूरा शहर मानिए बसा हुआ है। अब यहाँ से अब हीट इसने एब्जॉर्ब कर ली, अब हीट इसके थ्रू तो निकल के धरती में जाएगी नहीं, तो यहाँ पे देखो ये बोला भी है कि less ground storage of rainfall, या आपकी अगर बारिश हुई तो बारिश होगी तो इससे क्या है ना, पार नहीं हो पाएगी ना कंक्रीट से बारिश या पानी, तो वो इसके अंदर आपका जो नीचे है अर्थ में पानी जा ही नहीं पाएगा, यानी कि स्टोरेज कम रहेगा उसका, उसका जो आपका वाटर लेवल है, वाटर टेबल है वो कम, बहुत डाउन रहेगी उसका, तो पानी का स्टोरेज नहीं हो पाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे एक तरफ आप दूसरी साइड देखिए, यहाँ पे भी हीट पड़ रही है, यहाँ पे ग्रीनरी ज़्यादा है, अगर मान लो बारिश होती है तो पानी क्या है अर्थ के अंदर चला जाता है, तो यहाँ पे ज़्यादा स्टोरेज होता है रेनफॉल का, रेल रेनफॉल का। वो कौन से एरिया में होता है, वो आपका रूरल एरिया में होता है, और जहाँ पर स्टोरेज नहीं हो पाता वो आपका अर्बन एरिया में होता है। क्योंकि क्यों होता है कि तो हैपेजार्ड, हैपेजार्ड मैनर में आपका कंस्ट्रक्शन होता है। ठीक है, दूसरा आपका ड्रेनेज, जो ड्रेनेज सिस्टम है वो आपका बहुत ही गंदा है। ठीक है, मतलब एक तो सही से प्रॉपर वे में डिजाइन नहीं किया गया है। ठीक है, और अनप्लान्ड, अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शन, इसे हम कह सकते हैं अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शन। ठीक, ये सब चीजें हैं। तो अब यहाँ से लेस इवेपोरेशन होता है, यहाँ पे ग्रीनरी नहीं है, शहर में ग्रीनरी नहीं है तो लेस इवेपोरेशन होगा और लेस ट्रांसपायरेशन होगा। ट्रांसपायरेशन मतलब आपका कि जो पेड़ पौधों से आपका जो वेपर निकल के आपके आसमान में जाती है उसको ट्रांसपायरेशन बोलते हैं, क्योंकि जो वेपर होती है वाटर मॉलिक्यूल होते हैं, तो लेस ट्रांसपायरेशन होगा। तो क्योंकि ट्रांसपायरेशन तो प्लांट की वजह से होगा, शहर में तो प्लांट होते नहीं है, होते तो बहुत कम, तो लेस ट्रांसपायरेशन होगा, तो हीट ट्रैप होकर रह जाती है। जबकि दूसरी साइड अगर हम देखें तो जो हीट आपकी आई दिन में रूरल एरियाज में, वहाँ पर ग्रीनरी ज़्यादा होती है तो एब्जॉर्ब हुई, मगर इवनिंग के टाइम में, रात के टाइम में वो ट्रांसपायर हो जाती है, तो कूलिंग वहाँ पे जल्दी होती है। तो एज़ कंपेयर टू आपका अर्बन एरिया, रूरल एरियाज में ज़्यादा कूलिंग या ज़्यादा वो देखने को मिलती है। तो ये जो हीट आइलैंड का फिनोमिना है वो आपका कहाँ देखने को मिलता है, अर्बन एरियाज में देखने को मिलता है, ना कि रूरल एरियाज में। इसलिए इसको नाम दिया गया है urban heat island. Rural heat island नहीं बोला गया है, रूरल हीट आइलैंड नहीं बोला गया, इसको बोला गया अर्बन हीट आइलैंड। देखो ये इस तरह का ये आपका एक ट्रेंड है इसका, उसका क्या नाम, टेम्परेचर का या हीट का, ये जो ट्रेंड दिखाया गया ये ट्रेंड है कि आपका टेम्परेचर ऐसे रहेगा, जहाँ पर ग्रीनरी होगी वहाँ पर कम रहेगा और जहाँ पर कंक्रीट हो जाएगी वहाँ पर टेम्परेचर बहुत हाई रहेगा, इस तरह का। ठीक, ये दिखाया गया। तो अब इसके कोजेज क्या है, कोजेज की अब बात कर लेते हैं। देखिए कोजेज सिंपल है कि आपका बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ बढ़ गई है, डार्क सरफेस, डार्क सरफेसेस बहुत ज़्यादा क्रिएट हो गए। डार्क सरफेसेस उन्हें बोलते हैं कि जहाँ पे अर्बन एरियाज में क्या होता है कि एल्बिडो जो होता है, एल्बिडो मतलब कि आपकी हीट आई और वो रिफ्लेक्ट होकर, क्या नाम, रिफ्लेक्ट जो हीट आई यानी कि आपका हीट एब्जॉर्ब हुई और डिजोल्व होकर एटमॉस्फेयर में नहीं जा पाती। जो डिजोल्व होती है यानी कि हीट ग्राउंड से निकल के डिजोल्व होकर निकल के वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर जो एटमॉस्फेयर में जाती है डिसिपेट होती है, उसे एल्बिडो बोलते हैं। तो डिक्रीजिंग एल्बिडो यानी कि ये हीट कम हो गई है बाहर निकलनी, ज़्यादातर ट्रैप हो रही है अर्थ में या कंक्रीट की उसमें, और इंक्रीज एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो गया है और डिजॉर्प्शन, डिजॉर्प्शन आपका बहुत ज़्यादा घट गया है, तो इसको ही बोलते हैं dark albedo, sorry dark surfaces, ठीक है। अब एयर कंडीशनिंग, अब जो एयर कंडीशनिंग होती है जैसे एसी लगाते हैं, जो आपका डार्क सरफेसेस है, सॉरी एयर कंडीशनिंग से मतलब है कि डार्क सरफेसेस वहाँ पे आपकी फ्रेश एयर नहीं आ पाती, तो इसलिए वहाँ का एयर का कंडीशनिंग नहीं हो पाती, इसलिए वहाँ पे जो एयर है वो गर्म की गर्म रहती है। अर्बन आर्किटेक्चर आपका हैपेजार्ड मैनर, मैनर में वो आपके सर्कुलेशन के एयर को, जो एयर का सर्कुलेशन है उसको हिंडर करता है, ठीक है, ये आपकी विंड का जो स्पीड है उसको घटा देता है और उससे आपकी जो नेचुरल कूलिंग का जो इफेक्ट होता है उसको रिड्यूस कर देता है, इसलिए इसको आपका क्या बोला जाता है, अर्बन कैन्यन इफेक्ट भी बोला जाता है, ठीक है। अब किस चीज़ की ज़रूरत है, अब मास ट्रांसपो-, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की ज़रूरत है और जो आपका लैक ट्रीज और ग्रीनरीज है वो उसकी कमी है, तो हमें क्या करना चाहिए कि ट्रीज बहुत सारे लगाने चाहिए, ठीक है। अब अगला आर्टिकल हमारा ट्विन साइक्लोन आसानी के बारे में, आसानी और करीम। ट्विन साइक्लोन इसलिए बोला गया कि दो साइक्लोन है, दो साइक्लोन एक साथ ही आए लगभग कुछ टाइम के डिफरेंस पे, एक का नाम है आसानी, दूसरे का नाम है करीम, ठीक है। तो जो आपका आसानी है और ये करीम है। अब, अब ये न्यूज में क्यों है, न्यूज में इसलिए आया कि आसानी जो आपका साइक्लोन है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिला, ठीक है, ठीक। और जो आपका साइक्लोन आसानी है उसके बारे में पढ़ते हैं, ये आपका सीवियर साइक्लोन स्टॉर्म है जो कि बे ऑफ बंगाल पर देखने, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो ये इधर से चला और इधर ये बढ़ता चला गया आपका ऐसे ऐसे, ठीक है। बे ऑफ बंगाल में इसका फिनोमिना देखने को मिला। इसकी स्पीड एक सौ दस, एक सौ दस से लेके आपका कब तक थी, 120 तक भी देखी गई है। और जो ये दोनों ही साइक्लोन हैं वो आपके सेम लैटिट्यूड पे और सेम वो सेम उससे ये ओरिजिनेट हुआ है, यानी कि सेम लैटिट्यूड से ओरिजिनेट हुआ है। इसका साइक्लोन का नाम आसानी किसने किया था, सजेस्ट श्रीलंका ने किया था। आगे बढ़ते हैं, अब साइक्लोन करीम के बारे में डिस्कस करते हैं। जो साइक्लोन करीम है, साइक्लोन करीम मतलब सदर्न हेमिस्फीयर में हुआ था ये, ये पैदा, ठीक है। ये इसको क्लासीफाई किया गया कैटेगरी 2 में, यानी कि हुरिकेन इसको बोला गया, जिसकी स्पीड 112 से 112 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से।
अब जो इसका नाम है किसने दिया? अफ्रीकन, साउथ अफ्रीकन कंट्रीज ने दिया है, जिसका नाम सिसिली से, सिसिली से उसने दिया है। दोनों ही इंडियन ओशन में फॉर्म हुए हैं, आसानी और आपका ये, और ये आपका एक पाथ जो ओपन सी है वो west Australia, west of Australia उस, उस पाथ से होकर आया, वहाँ से क्रिएट हुआ है और जो कि इधर पड़ा है। दोनों ही साइक्लोन सेम लॉन्जिट्यूड पे क्रिएट हुआ है और अभी एक दूसरे से अलग जा रहे हैं। ठीक है, ये थी आज की हमारी डिस्कशन। आज की डिस्कशन में इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.